So next part करते हैं अपनी वीडियो का हमने इससे पहले method पढ़ा है charging का क्या method था charging by friction the next method is charging by conduction this method is mostly useful for charging metals and conductors ज्यादतर metals और conductor को charge करने के लिए charging by conduction method का use करते है इस method के अंदर क्या होता है friction के अंदर आपने rubbing की थी ठीक है यहाँ पर हम क्या करेंगे कि एक body को दूसरी body के touch में लेकर के आते हैं just ठीक है और उससे charge क्या होता है transfer होता है तो हम लोग example के लिए एक हमने sphere ले लिया है जो कि एक charge sphere है और इस sphere को मैं positively charge करना चाहता हूँ तो इसके लिए मैंने क्या किया एक मैंने road ली जिसके लिए पर negative charge है अभी तक इस sphere का और इस road का कोई contact नहीं है तो मैं क्या करता हूँ इस road को इस sphere से touch करा देता हूँ तो जैसे ही मैंने इस road को इस sphere से touch कराया तो हुआ क्या क्योंकि यहाँ पर negative charge है और स्फ़ियर के पास positive और negative दोनों किसम का charge है तो जो negative charge है वो किस तरीके के charge को अपनी तरफ अट्रेक्ट कर लेगा positive charge को क्यों? क्योंकि unlike charges they attract each other तो क्योंकि हाँ पे negative charge है तो हुआ गया इस sphere का जितना भी positive charge था वो इस तरफ आ गया और जो negative charge था वो इस तरफ चला गया क्यों क्योंकि negative charge ने negative charge को repel किया और positive charge को attract किया तो positive charge हो गया एक तरफ और negative charge हो गया एक तरफ अब मैं क्या करता हूँ कि इस वाली portion को earthing कर देता हूँ ताकि यह जितना भी negative charge है यानि कि जितने यह electrons है basically वो earth क्या है? अर्थ इसे conductor, conductor है अर्थ एक तो सारे का सारा charge earthing के थूँ वहाँ से earth के अंदर enter कर गया जो की negative charge था ठीक है और इस तरफ क्या है? positive charge है अब अगले step पे मैं क्या करता हूँ कि मैं इस road को यहाँ से हटा देता हूँ तो यह जो positive charge एक तरफ था अब वो पूरे sphere के अंदर expand यानि की फैल जाएगा तो मेरे पास जो एक sphere था उसे मैंने कैसा sphere बना लिया? एक positively charged sphere बना लिया So this is the method of charging by conduction ठीक है? फिर दोरा देता हूँ charging by conduction में एक body को दूसरी body से touch कराने के जरिये हम charge को transfer करते हैं I hope यह पूरा process आपको समझ में आया हो गया होगा अपने book से इसको read करें और जदा analyze करें Thanks for watching